नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों राष्ट्रीय रक्षा अकादमी, इसमें दोस्तों एयरफोर्स, नेवी और दोस्तों इसके अलावा आर्मी, तीनों के लिए परमानेंट vacancy का notification जारी कर दिया गया है। चार साल मत समझिएगा, परमानेंट vacancy है, ठीक है। ये जो vacancy निकली हुई ना राष्ट्रीय रक्षा अकादमी, जिसको एनडीए बोलते हैं दोस्तों, ठीक है, उसमें निकली हुई है, ठीक है। संपूर्ण डिटेल्स बताएंगे और मात्र बारहवीं पास की vacancy है, इसके लिए कोई हाई फाई क्वालिफिकेशन भी नहीं चाहिए। तो कौन कौन भर सकता है, age, salary, syllabus, selection process कैसा होता है, सारा ए टू जानकारी आपको देते हैं। चलिए video को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया एनडीए की vacancy है, नेशनल डिफेंस एकेडमी, Hindi में राष्ट्रीय रक्षा अकादमी बोलते हैं। टोटल अगर पोस्ट की बात करें ना, तीन सौ पंचानवे पोस्ट पर ये vacancy निकल के आई है, जिसमें से आर्मी का केवल अगर हम बात करें तो दो सौ आठ पोस्ट है, जिसमें से फीमेल का दस पोस्ट इंक्लूड है, ठीक है। नेवी में बयालीस पोस्ट है और नेवी में आपका बारह फीमेल के लिए भी है। बाकी दोस्तों नेवल एकेडमी में पच्चीस है, जिसमें से सात आपका फीमेल कैंडिडेट के लिए है। बाकी एयरफोर्स में एक सौ बीस पोस्ट है। और जो एयरफोर्स है ये दोस्तों आप देख रहे हो ना, इसमें इसमें तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है एयरफोर्स वाला। फ्लाइंग में बानवे पोस्ट है, जिसमें फीमेल का दो है। इसके बाद जीडी टेक में दोस्तों अठारह पोस्ट हो गया और दोस्तों नॉन टेक में दस पोस्ट हो गया, दो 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 महिलाओं के लिए है। क्लियर है? चलो, पहले क्या होता, फीमेल के लिए सीट नहीं होता था, लेकिन अब दोस्तों एनडीए में फीमेल का भी सीट हो रहा है, तो मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकती हैं, ठीक है। अप्लाई दोस्तों ऑलरेडी स्टार्ट हो, हो चुका है, छह जून तक लास्ट डेट है, तो आपको इसी महीने में अप्लाई कर देना है फॉर्म, ठीक है। फी कितना लगेगा, जनरल ओबीसी है तो मात्र सौ रुपये आपको अप्लाई करने के लिए पैसा देना होगा। बाकी दोस्तों एस सी, एस टी और गर्ल्स कैंडिडेट के लिए जीरो रुपये, तो फी भी कोई हाई फाई नहीं है, सौ रुपये ही फी है, ठीक है। फॉर्म भरते समय अगर कोई गलती हो जाता है तो आप आ, आ, सात से लेकर तेरह तारीख के बीच में जून में करेक्शन कर सकते हो। कभी होता है ना स्पेलिंग गलत हो गया या कुछ भी गलती हो जाता है तो। अब कौन कौन भर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ समझ लीजिएगा, दो जनवरी दो हज़ार पाँच से एक जनवरी दो हज़ार आठ तक जिनका जन्म हुआ है वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दोस्तों यंग जो जनरेशन है ना उसको ही इसमें जाना, मतलब डेट ऑफ बर्थ ही आप लोग देख सकते हो ना, तो वही जाता है, ठीक है। दो जनवरी दो हज़ार पाँच से लेकर एक जनवरी दो हज़ार आठ के बीच में जिनका जन्म हुआ है वही फॉर्म अप्लाई करेंगे, ठीक है। क्वालिफिकेशन देखिए, आर्मी के लिए अगर अप्लाई करोगे जिसमें दो सौ आठ पोस्ट है आर्मी विंग के लिए दोस्तों, तो मात्र आप बारहवीं पास है अप्लाई कर सकते हो, इसके लिए इसके लिए कोई एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन और नहीं चाहिए। बाकी दोस्तों आप नेवल एक हो गया या एयरफोर्स हो गया, इसमें अप्लाई करोगे ना या नेवी में, तो इसके इसमें भी दोस्तों ट्वेल्थ पास, हाँ ट्वेल्थ में आपका पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होना चाहिए, क्लियर है। अगर आप साइंस से नहीं है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ नहीं तो आर्मी में अप्लाई कीजिए, और सबसे ज़्यादा दो सौ आठ पोस्ट है, एक बार जरूर फॉर्म भरिए दोस्तों, ठीक है। इस फॉर्म को जरूर भरना चाहिए आप लोगों को, ताकि आपको आइडिया हो किस प्रकार इसमें प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। और सौ रुपये तो लग रहा है, बाकी एस सी एस टी और फीमेल है तो जीरो रुपये, तो फॉर्म आपको जरूर मैं बोलूंगा अप्लाई करना है, ठीक है। रिटर्न का syllabus देखिए दोस्तों, मैथ से तीन सौ मार्क्स का प्रश्न रहता है, ढाई घंटे का समय रहता है। अब आप लोग बोलोगे तीन सौ मार्क्स, जी हाँ तीन सौ मार्क्स बता रहा हूं दोस्तों, ठीक है। ढाई घंटे का आपका समय है।
जनरल एबिलिटी से दोस्तों आपका 600 मार्क्स का, इसके लिए भी ढाई घंटे का समय मिलेगा। टोटल 300 और 600 अगर करते हो तो 900 मार्क्स हो जाता है, ये आपका पूछेगा। बाकी नेगेटिव आपका 0.33 रहता है। एग्जाम का मोड होगा ऑफलाइन पेपर होता है, ये ध्यान रखिएगा, ऑनलाइन नहीं, ओ एम आर बेस्ट आपका पेपर होगा, जिसको ऑफलाइन पे बोलते हैं, ऑफलाइन आपका पेपर है, ध्यान रखिएगा। इसमें धांधली वगैरह नहीं होता, समझ लीजिए। सारा आपका यहाँ पर सिलेबस हमने आपको बता दिया।
सिलेबस आप लोगों ने देख लिया। अब इसकी कंप्लीट आपको तैयारी जो करनी है ना, चक्षु पब्लिकेशन के बुक से करनी है। ये जो बुक आप देख रहे हो ना, एनडीए के लिए दोस्तों और नेवल अकेडमी दोनों के लिए लाभकारी साबित होने वाला है। ये जो बुक है ना, ये स्टडी गाइड है। और स्टडी गाइड की खासियत ये है ना, आपका संपूर्ण आपका तैयारी इससे हो जाएगा, मैथ का तैयारी, ठीक है। तो ये मैथ का कंप्लीट आपका इससे तैयारी हो जाने वाला है। दो हज़ार से ज़्यादा इसमें बहुविकल्पीय प्रश्न दिया गया है। और दोस्तों एनडीए की तैयारी करने के लिए खासतौर पर दोस्तों ये मैथ का स्टडी गाइड है, तो कंप्लीट इससे आपका तैयारी हो जाएगा, ठीक है। तो चक्षु पब्लिकेशन का बुक है, इसका लिंक मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से ऑनलाइन खरीद सकते हो या नजदीकी दुकान से भी ले सकते हो।
अब देखिए दोस्तों, ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर दोस्तों जो यहाँ पर लिखा गया है ना जनरल एबिलिटी 600 मार्क्स, इसमें दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। English 200 नंबर का मार्क्स का हो गया, बाकी दोस्तों जीके जीएस आपका 400 मार्क्स का, जीके जीएस 400 मार्क्स का, यानी दोनों को इंक्लूड करोगे तो 600 मार्क्स, ठीक है। अब देखो इसमें क्या पूछेगा सारा बताता हूँ। English तो आपका 200 मार्क्स हो ही गया, बाकी दोस्तों फिजिक्स से जो आपका जीके जीएस है ना उसका बता रहा हूँ कितना का वेटेज है। फिजिक्स से 25% क्वेश्चन रहेगा, यानी दोस्तों 100 मार्क्स का, क्योंकि 400 का 25% 100 मार्क्स हो गया। केमिस्ट्री से आपका 15% क्वेश्चन रहेगा, जनरल साइंस से आपका 10%, हिस्ट्री से दोस्तों और दोस्तों आपका स्वतंत्रता जो संग्राम है ना उससे संबंधित 20% क्वेश्चन, और जियोग्राफी भूगोल से 20% क्वेश्चन रहेगा, और करंट इवेंट से दोस्तों आपका 10% क्वेश्चन रहेगा। क्लियर है? तो सारा का वेटेज भी हमने बता दिया है, ठीक है। तो जीके जीएस से 400 मार्क्स जिसमें से यहाँ पे लिखा गया है, आप लोग देख सकते हो कितना कितना परसेंट रहेगा, ठीक है। अब देखो इंटरव्यू इसमें बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है, इसमें एसएसबी इंटरव्यू होता है दोस्तों, ठीक है। ये 900 मार्क्स का होता है। अब एनडीए में जाओ, इसमें आपको बता देता हूँ क्या क्या पोस्ट होता है। लेफ्टिनेंट बनोगे दोस्तों, स्टार्टिंग होगा ना तब मिनिमम आपका लेफ्टिनेंट से स्टार्ट होता है, समझ लो मेजर, ये सब दोस्तों पोस्ट होता है। ये सब आप जाओगे ना कैप्टन वगैरह बनते हो धीरे धीरे, ये ध्यान रखिएगा। इसमें सैलरी सुनिएगा ना दिमाग चक्कर खाने लगेगा। अब सैलरी देखिए छप्पन हजार एक सौ तो स्टार्टिंग है बेसिक, बढ़ते बढ़ते सैलरी जाएगा ना एक लाख सतहत्तर हजार पाँच सौ सैलरी जाएगा, इतना सैलरी। अब मात्र क्वालिफिकेशन बारहवीं पास की वैकेंसी है और परमानेंट जॉब है, ये ध्यान रखिए। इसमें हो गया ना आपके अंडर जीडी का कितना कैंडिडेट काम करेगा, समझ रहे हो <laughs> आपका मतलब समझ लो बहुत अच्छा, ठीक है। हाइट मेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर मांगता है, फीमेल है तो एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट की जरूरत होती है। ये सारा कुछ हमने आपको बता दिया।
बाकी दोस्तों एग्जाम सेंटर आप लोग देख लीजिए, आपको दिक्कत नहीं होगा। सभी जगह मेजर सिटी में आपका एग्जाम है, जैसे बिहार का यहाँ पर पटना देख सकते हो ना, आपको बाहर नहीं जाना होगा, ये आपके राज्य में आपका एग्जाम होगा।
आपका एक ही नहीं, अलग अलग मतलब देख लो, कटक है, इसके देहरादून दिल्ली है, ठीक है, धर्मशाला हो गया, गया हो गया, बिहार में दूसरा आपका वाराणसी है, तो आपको बाहर नहीं जाना होगा, खुद भी एग्जाम सेंटर यहाँ से आप लोग देख सकते हो, ठीक है, अपने स्टेट का। दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन में देख सकते हो ना, हाइट एंड वेट का दोस्तों स्टैंडर्ड दिया गया है फीमेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है, आर्मी, ये इंडिया आर्मी के लिए तो सबका दिया गया होगा, आर्मी है यहाँ पर ये देख सकते हो ना, यहाँ पर हाइट एंड आप मेल के लिए दिया गया है दोस्तों, ज्वाइन कीजिएगा तो आर्मी के लिए, तो ये सब हाइट के बारे में अक्सर पूछते हो सर हमारा हाइट इतना है, तो ये सब कैटेगरी यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। आप लोगों के लिए सारा डिटेल्स भी मतलब ये है ना, बाकी सारा कुछ डिटेल्स है, बाकी आँख का विजन वगैरह यहाँ पर सारा कुछ आपका नोटिफिकेशन में है, तो ज़्यादा आपको डिटेल्स देखना है तो आप नोटिफिकेशन पढ़ सकते हो। बाकी आपका क्या क्या टेस्ट वगैरह सारा को बताया गया तो नोटिफिकेशन पढ़ सकते हो। बाकी आपका मैथ का कंप्लीट यहाँ पर दिया गया, आपका अलजेब्रा पूछेगा, ठीक है, मैथ में कंप्लीट यहाँ पर सिलेबस आप लोग पढ़ सकते हो, क्या क्या पूछेगा, ट्रिग्नोमेट्री है तो आपका एडवांस भी इसमें सवाल रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर मैथ पढ़ सकते हो, English का यहाँ पर सब्जेक्ट पढ़ सकते हो, English में क्या पूछेगा आपका, जीके में क्या क्या पूछेगा, आप जीके में फिजिक्स केमिस्ट्री में आपका साइंस हो गया, सोशल साइंस सोशल स्टडी हो गया, करंट अफेयर्स, ये सब पढ़ सकता पढ़ सकते हो, फिजिक्स में क्या क्या है, तो ये सारा डिटेल्स आप लोग पढ़ना चाहते हो तो ये नोटिफिकेशन है। बाकी
एनडीए का तो आप job profile समझ लीजिएगा, थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। पहले दोस्तों फिर से इसका समझा देता हूँ। सबसे पहले मात्र बारहवीं पास है तो आर्मी विंग में भर सकते हो, बारहवीं में आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है तो बाकी आपका नेवल में भरो, नेवी में भरो या एयरफोर्स में भरो, आपकी मर्जी है, ठीक है। इसमें 300 मार्क्स का मार्क्स का दोस्तों आपका मैथ पूछा जाता है, ढाई घंटे का समय है। और दोस्तों जनरल एबिलिटी 600 मार्क्स का, इसके लिए भी ढाई घंटे। जो जनरल एबिलिटी है इसको दो पार्ट में बांटा गया है, English से 200 मार्क्स और जीके जीएस से 400 मार्क्स। और जीके जीएस में क्या क्या कितना नंबर का पूछेगा, यहाँ पर परसेंटेज लिखा हुआ है, क्लियर है। ये पास करोगे, इंटरव्यू 900 नंबर का होता है, जिसको एसएसबी इंटरव्यू बोलते हैं, ये ध्यान रखिएगा। और इंटरव्यू पास करना जरूरी है। इंटरव्यू में आपका पर्सनालिटी टेस्ट हो गया, क्या क्या कैसे बोलते हैं, बोलने का शैली, प्रश्नों का जवाब कैसे देते हो, ये सब दोस्तों देखा जाता है, ठीक है। बाकी हाइट ये बता दिया, सैलरी हमने आपको बता दिया। अब काम जैसे मैंने बताया, पोस्ट का नाम लेफ्टिनेंट, मेजर, कैप्टन, ये सब तो मूवी में देखते होगे ना, उसमें जॉब लगेगा, समझ लो। तो भाई अच्छा खासा अगर इसमें जॉब हो गया ना तो भैया आपका पेपर में नाम आ जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। अगल बगल दोस्तों समझ लो ना, आपका दो चार मोहल्ले छोड़ के आपका शहर में नाम हो जाएगा तो भाई फलाना का लड़का है, इनका एनडीए में सिलेक्शन हो गया। तो मतलब इस तरह का जॉब है दोस्तों, तो आपको ज़रूर फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, ठीक है। अच्छा जॉब है, परमानेंट जॉब है, आपको जरूर फॉर्म अप्लाई करना चाहिए। और मात्र बारहवीं पास पे ही है। और सैलरी भी देख लो, सैलरी छोड़ो ना, एक तो देश की सेवा करने का मौका मिल रहा है दोस्तों, इससे बढ़कर क्या कोई सैलरी होता है। तो आपका नाम होगा और समझ लो आपका कितना प्राउड मोमेंट होगा अगर जॉब लग गया तो, ठीक है। तो आपको जरूर फॉर्म अप्लाई करना चाहिए। कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। धन्यवाद।